तो ही गाई आप लोगों का मेरे चैनल में सौड़त है आज मैं आपको बताऊगा कि अम्बूलेंस के जारी के आगे एम्बूलेंस के लिखावार है तो पेने टाइब इसमें करते हैं वीडियो को स्टार्ट तो बने रहे हैं मेरे वीडियो तो चलिए आज की वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं आप लोगों ने तो एम्बूलेंस को देखा ही होगा लेकिन एक चीज जिस पर गौर की है आप लोगों ने कि आगे एम्बूलेंस वर्ड उल्टा लिखा रहता है तेके जाप स्क्रीम देख सकते हैं इस इमेज को आप लोगों को तो पता ही होगा कि एम्बूलेंस किस काम आता है जब कोई पेशिंट बहुत बीमार या सीरियस होता है तो जो एम्बूलेंसी हॉस्पिटल तक ले जाती है यह बहुत काम की चीज है लेकिन आप जानते हो कि एम्बूलेंस के आगे एम्बूलेंस वर्ड उल्टा क्यों लिखा रहता है तो चलिए अब इस पर हम लोग बात चीच शुरू करते हैं आप तो जानते ही होंगे कि एम्बूलेंस इमर्जैंसी के वक्त यूज होता है और इसके उपर जो उपर लाइट नहीं लगी रहती है वह ब्लू कलर और रैट कलर की उसका मतलब इमर्जैंसी होता है जो आप उपर स्क्रीन में इमेज देख रहे हो नहीं जिसमें मैंने वह सनी किया है वह वही एमजेंसी लाइट है जब एमबुलेंस रोड से जाती है तो रोड में बहुत ट्राफिक रहती है और अगर एमबुलेंस ट्राफिक में फंस गई बहुत बड़ी दिक्कत भी हो सकती है इससे और अगर मानने ये कि अगर कोई ambulance ट्राफिक में फस गई है तो जो गारी उसके आगे खड़ी है ambulance के आगे तो वह जान सके कि पीछे ambulance है आप लोगों को तो पता ही होगा कि अगर हम लोग mirror में कोई भी चीज देखते हैं तो वो हमें उल्टी दिखती है ambulance में तो ambulance वर्ल उल्टी ही लिखी रहती है तो उसके आगे जो गारी खड़ी है वो अपने back mirror में देख सकती है कि पीछे एक ambulance खड़ी है और उसके back mirror में सीधा सीधा दिखाई देगा कि पीछे एक ambulance खड़ी है जो अब screen में image ने देख रहे हो उसी से हमें पता चलता है कि हमारे पीछे एक ambulance खड़ी है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना है चलिए अब मिलते हैं हम लोग next वीडियो में guys हो सकता है ये वीडियो आपको नई पसंद आयोगे क्योंकि मैं एक नया यूट्यूबर हूँ और मैंने अभी नया नया सीखा ही है तो मैं धीरे धीरे अपनी quality को improve करूँगा और आप लोग मुझे हमेशा support करते रहना अगर ये वीडियो आपको पसंद आयोगे तो वीडियो को like करेना और साथ में चानल को subscribe करके bell icon भी प्रेस करना और वीडियो शेयर करना मत भूलना और साथ में अपना बहु मूले कमेंट भी दे कर जाना